Hey guys welcome back to the channel once again आशा करती हूँ आप सब लोग एकदम अच्छे से होंगे, खुश होंगे, सेहतमंद होंगे। तो आज के इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको एक छोटी सी बात बताती हूँ कि दिन हो रहा है यहाँ पे ट्यूसडे और रात के आठ बज रहे हैं, सब लोगों का डिनर हो गया है। हम लोगों के यहाँ पर होली के बाद बासौड़ा पूजा जाता है तो मैंने अपनी एक फ्रेंड से पूछा कि बासौड़ा कब का तुम लोग कर रहे हो? तो उसने बोला कि वेडनेसडे को बनाया जाएगा, थर्सडे को पूजा जाएगा। पर तभी मेरी इंडिया में मम्मी से बात हुई तो वो बोली, नहीं, आज ही बना लो, कल पूज लेना, यानी तुम ट्यूसडे हो रही है, आज रात बना लो और कल उसको पूज लेना। तो मैंने ऑलमोस्ट अपनी पूरी तैयारी कर ली थी, किचन साफ़ कर दी थी और gud ke chawal मेरे बन भी गए थे। उसके बाद मेरी मदर इन लॉ का फ़ोन आया तो वो बोली कि नहीं, वेडनेसडे को बनेगा और थर्सडे को पूजेगा। तो मैंने सोचा कि जब अब मैंने आधी तैयारी करी ली है, gud ke chawal बनाई लिए, तो आप लोग के साथ भी gud ke chawal cooker में कैसे बनाए जाते हैं मैं शेयर कर लेती हूँ। तो बासोड़े का खाना बनाने के लिए कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। सबसे पहली चीज़ कि किचन आपकी नीट एंड क्लीन होनी चाहिए। दूसरी चीज़, जिस दिन आप बासोड़े का खाना बना रहे हो उस दिन आपका हेड वॉश होना चाहिए। तीसरी चीज़, किचन साफ़ होने के बाद किचन के फ्लोर पर भी थोड़ा सा आप झाड़ू पोंछा कर दें तो किचन एकदम साफ़ हो जाएगी। और चौथी चीज़, आप स्लीपर पहन के खाना ना बनाएं, खाना बेयरफुट बनाएं, क्योंकि ये शीतला माता की पूजा करी जाती है इसमें, तो खाना बहुत शुद्धता से बनाया जाता है। तो कई बार हम अनियन गार्लिक का सुबह खाना बनाते हैं और रात में जो खाना बनता है वो बनता है हमारा पूजा का, तो किचन एकदम से साफ हो जानी चाहिए। एक आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो कपड़े आपने सुबह से पहन रखे थे किचन की सफाई करने के बाद उनको आपको चेंज करना है। दूसरा, आपको जो डिनर है वो खाना बनाने के बीच में नहीं करना है, खाना बनाने से पहले ही अपना डिनर फिनिश कर लेना है ताकि आपका मुंह झूठा ना रहे। और खाना बनाने से पहले एक बारी गार्गल कर लें ताकि जो पूरे दिन खाना खाया है ना तो थोड़ा सा माउथ की भी सफाई हो जाएगी। तो बस अब मैंने किचन साफ कर लिया और कपड़े भी चेंज कर लिए हैं। अब मैं बनाऊंगी gud ke chawal, वो भी pressure cooker में। gud ke chawal बनाने के लिए मैंने एक कप चावल को तीन से चार बार अच्छे से वॉश किया और उसको हाफ एन आवर के लिए सोक करने के लिए छोड़ दिया है। मिनिमम आपको तीस मिनट इनको ज़रूर सोक करना है। तो जो मैंने कप यूज़ करा है वो ये वाला यूज़ करा है। तो एक कप चावलों के लिए आपको पानी डालना है ढाई कप पैन में। तो यहाँ मैंने लिया है पैन और इसमें डाला है ढाई कप पानी। और जितना मैंने चावल लिया है ना उतना ही मैंने लिया है गुड़, यानी गुड़ और चावल की क्वांटिटी सेम रहेगी और पानी की क्वांटिटी रहेगी ढाई कप। अभी मैंने फ्लेम को हाई किया हुआ है और बस हमको इस गुड़ को इस पानी में मेल्ट करना है। हमें एक तार या दो तार की चाशनी बिल्कुल नहीं चाहिए, सिंपली बस इसको मेल्ट करना है। पानी में हाई फ्लेम पर जब उबाल आ गया था तब मैंने फ्लेम को कर दिया है मीडियम। और देखिए आधे से ज़्यादा गुड़ आराम से मेल्ट हो गया है, थोड़ा सा और रह गया है तो इसको भी हम मीडियम फ्लेम पर मेल्ट कर लेते हैं। गुड़ हमारा मेल्ट हो गया है, गैस को मैंने कर दिया है बंद और इस पानी को अब हम कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे।
अब बस मैंने लिया है एक pressure cooker, उसमें डाला है दो से तीन बड़े चम्मच घी, फ्लेम को कर रखा है मीडियम। और घी जब मेल्ट हो गया था उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया सौंफ यानी कि फेनल सीड करीबन एक चम्मच के आसपास। सौंफ के मीडियम फ्लेम पर भुनने के बाद मैंने इसमें डाल दिए दस बारह बादाम, साथ में मैं डाल दूँगी दस बारह काजू और साथ में ही डाल दूँगी थोड़ी सी किशमिश। अगर आपके पास कच्चा गोला हो ना स्लाइसेस में कटा हुआ तो आप साथ में वो भी डाल सकते हैं, मेरे पास अभी वो अवेलेबल नहीं है। तो बस नट्स में मैं तीन ही चीज़ें डाल रही हूँ, काजू, बादाम, किशमिश। बस मीडियम फ्लेम पर इन तीनों नट्स को भी अच्छे से भून लेते हैं। किशमिश फूल जानी चाहिए और काजू बादाम का हल्का सा कलर चेंज हो जाना चाहिए। नट्स के भुनने के बाद मैंने इसमें डाल दिए हैं चावल, जिनको कि मैंने आधे घंटे सोक किया था। एक्स्ट्रा पानी मैंने निकाल दिया है, केवल चावलों को ही डाला है। और अब मैं इन चावलों को घी में करीबन एक डेढ़ मिनट भून लूँगी। अब जो हमारा गुड़ वाला पानी है उसको हम छन्नी से छान के इस वाले cooker में डाल देंगे। और आप चाहें तो छन्नी से भी छान सकते हैं, चाहे तो एज इट इज़ भी डाल सकते हैं। छन्नी से छानने से क्या होता है, इसकी जो इम्प्योरिटीज़ होती है ना गुड़ की, वो ख़त्म हो जाती हैं। अब जब इस पानी में उबाल आ जाएगा तब हम cooker का लिड लगा देंगे और एक सीटी हम हाई फ्लेम पर लेंगे और चार सीटी हम लेंगे मीडियम फ्लेम पर, तो टोटल इसमें पाँच सीटी लगाएँगे। One more thing friend, cooker को अपने आप ठंडा होने देंगे, उसकी जो हम प्रेशर है उसको नहीं निकालेंगे। इनकेस आपके चावल पाँच सीटी में नहीं पकते हैं तो आप उसमें एक दो सीटी और लगा सकते हैं। सो नाउ देखो यहाँ पर मेरे चावल बनके हो गए हैं तैयार गुड़ वाले cooker की चार से पाँच सीटी में। ये चावल cooker में खिले खिले तो बने ही हैं, साथ में अच्छे से पक भी गए हैं। मैं अभी आपको एक चावल को प्रेस करके दिखाती हूँ। तो देखिए मैं इसको प्रेस करूँगी तो ये कितने इजीली प्रेस हो जा रहा है। अगर आपके यहाँ बासौड़े पे gud ke chawal बनाए जाते हैं तो आप इनको इस तरीके से ट्राई कर सकते हैं। और अगर आपके यहाँ बासौड़ा सेलिब्रेट नहीं किया जाता है तो आप इनको अलग से भी बना के ट्राई कर सकते हैं। ये हेल्दी तो होते ही हैं, साथ में टेस्टी भी बहुत होते हैं और ये दही के साथ खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो इस वीडियो को मैं यहीं पर करती हूँ एंड। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें to become a part of our family. Thank you and happy Basoda.